हेलो फ्रेंड्स माइनम है समीत और वैलकम टो एडिटेक दोस्तों आज हुआवे की सब ब्राइंड कमपनी हॉनर ने इंडिया में अपना नया बजट फ्रेंगली स्मार्पोन हॉनर 7S को लांच किया है जो कि आपको अपको 7000 रूपीज में मिलता हैॉनर 7S के में की हाइलेट इसकी बैटरी मिलते हैं और 13 MP का रेयर क्यामरा दिया गया है दोस्तों हॉनर 7S के फुल डिटेयर स्पैसिफिकेशन की बात करूँ तो हॉनर 7S में आपको फुली पॉली कार्बोनेट रेयर पैनल मिलता है जिसमें आपको टॉप एंड बॉटम सैड में एंडिन अब बैंड देखनी मिलते हैं फोन के कॉर्णर आपको राउंडेट एंड कवर्ड मिलते हैं दोस्तों हॉनर 7S में आपको 5.45 इंच का एंडिटी प्लस यान 720 वा 1440 पिक्सल डिस्प्लेशन में डिस्प्ले मिलता है जो की 18.9 के एसपेक रेश्व में डिस्प्ले आता है इस फोन में आ आपको 2GB का RAM मिलता है तो 16GB का internal storage दिया गया है जिसको आप चाहे तो 256GB तक के memory card से expandable कर सकते हैं जिसके लिए आपको dedicated SD card का slot भी मिल जाता है फोन में आपको 13MP का rear camera मिलता है जिसमें आपको LED flash के साथ PDF HDR के picture भी मिलते है इसमें आपको 5MP का front camera दिया गया है जिसमें आपको face beautification modes के साथ soft LED flash भी मिल जाता है इसके लोग phone में आपको 3020MHz की battery मिलती है और power management का feature भी मिल जाता है इसमें आपको 4GB LED के साथ बाकी सबी प्रकार के sensor मिलते हैं लेकिन आपको इसमें fingerpiece sensor नहीं मिलता दोस्तों Honor 7S phone आपको 7,000 रूपीज में मिलेगा जिसको अगर आपको buy करना है तो ये phone आपको 14 September से flip card पे मिलेगा तो दोस्तों 7,000 रूपीज में मुझे जो Honor 7S में इतना कुछ खास specification नहीं लगा है अगर किसी को नया phone भाय करना है याने सिप Honor का ही phone भाय करना है तो वो ये phone को buy कर सकता है अधर्वाइस मेरा suggestion इस phone के लिए नहीं रहेगा क्योंकि 7,000 र ये भी phone आपको इस price range में मिल जाते है तो दोस्तों आप लोगों क्या लगता है Honor 7S के बारे में आपकी राप मुझे comment box में जरूर बताएगा तो दोस्तों अगर आपको ये informational वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो पे like, share और comment करना ना भूले और ऐसे वीडियो के लिए लेसे इंटेस्टिंग वीडियो के साथ तब दके लिए take care and bye bye friends